बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शुक्रवार को प्रवासी मजदूरों के लिए बने क्वारंटाइन सेंटर की समीक्षा की। सीएम नीतीश ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न जिलों के क्वारंटाइन सेंटर का अवलोकन किया और बारीकी से जानकारी ली। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नीतीश कुमार ने क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे प्रवासी मजदूरों से भी बातचीत की और वहां दी जा रही सारी सुविधाओं और समस्याओं के बारे में भी जाना। वीसी के दौरान सूबे के मुख्य सचिव, आपदा विभाग के अधिकारी और डीजीपी भी मौजूद रहे। नीतीश कुमार ने आज शुक्रवार को वीसी के जरिए बिहार के 10 जिलों के प्रखंड स्तरीय क्वारंटाइन सेंटर की समीक्षा की। नीतीश ने जिन जिलों का हाल जाना उसमें पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, पूर्णिया, गया, बेगूसराय, रोहतास, मधुबनी, दरभंगा, सीतामढ़ी और शिवहर शामिल हैं। गुरुवार को ही शासन की तरफ से इन तमाम जिलों के डीएम को आदेश दिया गया था कि वह समीक्षा के लिए क्वारंटाइन सेंटर पर डिजिटल व्यवस्था को सुनिश्चित करें। आदेश के बाद तमाम जिलों के अधिकारियों ने लैपटॉप और इंटरनेट की व्यवस्था की, जिसके बाद सीएम को सेंटर के हालात से अवगत कराया गया। बता दें कि पिछले एक महीने में बिहार के कई क्वारंटाइन सेंटरों पर हंगामा की खबरें सामने आई थी। वहां रह रहे प्रवासियों का आरोप है कि ना तो उन्हें रहने की कोई व्यवस्था है और ना ही खाने पीने को दिया जा रहा है। सरकार की व्यवस्था पर जब सवाल उठने लगे तो नीतीश ने समीक्षा का फैसला किया, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि पहले से तय समीक्षा से क्या जमीनी सच्चाई सामने आ पाएगी। The HD news के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।